नमस्ते दोस्तों, आज हम दाबेली ढेबरा बनाने जा रहे हैं। इसे बनाना बहुत ही आसान है और ये बहुत ही डिलीशियस बनते हैं दोस्तों। आप देख सकते हैं ये बाहर से क्रिस्पी और अंदर से बिल्कुल ही सॉफ्ट बनते हैं। तो चलिए इस रेसिपी को हम फटाफट से ट्राई करते हैं और ये रेसिपी आप Paryushan में ज़रूर से बनाइएगा। सबसे पहले हम इसका आटा लगा लेते हैं। इसके लिए हम ले लेंगे एक कप jowar का आटा। यहाँ पर मैंने ज्वारी के आटे का इस्तेमाल किया है। आप चाहिए तो बाजरी या फिर गेहूं के आटे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। दो टेबलस्पून डाल देंगे Dabeli Masala. दाबेली मसाले की रेसिपी मैंने पहले ही दे दी है, तो आप चेक कर लीजिएगा दोस्तों। घर पर बनाया हुआ दाबेली मसाला भी बहुत ही यमी बनता है। अब इसी के साथ हम डाल देंगे दो टेबलस्पून जितना masala Sing. इसकी भी रेसिपी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, तो आप चेक कर लीजिएगा। आखिर में एक टेबलस्पून जितना तेल डाल देना है और इसे हम अच्छे से मसल लेंगे ताकि जो मसाला है वो सारा अच्छे से चिपक जाए। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूलना ताकि मेरी नई रेसिपी सबसे पहले आप तक पहुंचे। अब ये अच्छे से मिक्स कर हो चुका है तो हम ले लेते हैं पानी और इसका हम आटा लगा लेते हैं। इसका आटा हमें बिल्कुल ही रोटी जैसा ही लगाना है, बहुत ज़्यादा सख्त या बहुत ज़्यादा नरम नहीं रखना है दोस्तों। अब हमारा आटा अच्छे से रेडी हो चुका है और आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर बहुत ज़्यादा सख्त आटा नहीं लगाया है। बड़ी पूरी की साइज़ की हमें लुई बना लेनी है। अब हम इसे आटे के बिना ही अच्छे से रोल कर लेंगे। पहले हम इसे अच्छे से शेप दे देंगे। ज्वारी का आटा है इसीलिए इसकी जो किनारी है वो थोड़ी-थोड़ी फट सकती है दोस्तों, लेकिन आप इसका ज़रा भी टेंशन ना लीजिएगा। इसे बस दिखाए गए तरीके से हम ऐसे फिक्स कर लेंगे और इसी प्रकार इसे अच्छा सा राउंड शेप दे देंगे। ढेबरे को हम थोड़ा सा मोटा रखेंगे दोस्तों, इसे बहुत ज़्यादा पतला नहीं रखना है। अब इसे हम प्रिक कर लेंगे। ये स्टेप आप इसमें स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन ये करने से जो हमारी ढेबरे हैं वो बहुत ही अच्छे से सिक जाते हैं, इसीलिए मैं इसे प्रिक करना ज़्यादा पसंद करती हूँ। अब दिखाए गए तरीके से हम इसे पैन में रख देते हैं। एक बार ये सिक जाए फिर हम इसे पलट लेंगे। अब इसके ऊपर लगा लेना है घी या फिर आप तेल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं।
मैंने यहाँ पर तेल ही लगाया हुआ है, लेकिन घी से भी स्वाद बहुत ही बढ़िया आता है। तो आप अपने टेस्ट के अनुसार इसमें लगा सकते हैं। और पाव भाजी मैशर की मदद से हम इसे हल्का हल्का प्रेस कर लेंगे ताकि ये बहुत ही अच्छे से सिक जाए और हमारे यमी दाबेली ढेबरास बन के तैयार है दोस्तों। तो इस Paryushan में आप इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई करिएगा। ये बनाने में बहुत ही आसान है और साथ ही झट से बन जाती है। आप इसे चाय के साथ या फिर मसाला दूध या कॉफ़ी किसी के साथ भी इसे खा सकते हैं और ये बहुत ही डिलीशियस लगती है दोस्तों। तो इस Paryushan में आप इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई करिएगा। ये ढेबरे बाहर से क्रिस्पी और अंदर से बिल्कुल ही सॉफ्ट बनते हैं। तो इंतज़ार ना करें और फटाफट से इसे बनाएं और अपने अनुभव मेरे साथ शेयर करिए। वीडियोस पसंद आए तो चैनल को लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिलीज़ के साथ शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। मिलेंगे दोबारा नई और इंटरेस्टिंग रेसिपीज़ के साथ। तब तक के लिए good bye and take care.